नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे साथ इस NewsroomPost लाइव में। मैं हूं प्रशांत भारद्वाज और मेरे साथ मौजूद हैं मेरे सहयोगी अश्विनी पाठक। आज दिल्ली में, बल्कि यूं कहूं कि दिल्ली ही नहीं बल्कि सात राज्यों के 21 ठिकानों पर सीबीआई ने ताबड़तोड़ छापेमारी की थी। ये छापेमारी सीबीआई ने जो एक्साइज पॉलिसी में गड़बड़ियों को लेकर जो मामला दर्ज किया गया था उसके तहत ये छापेमारी हुई है दिल्ली सरकार की। आप सभी को याद होगा जो शराब नीति थी उसको दिल्ली सरकार ने वापस ले लिया, लेकिन इस मामले में सीबीआई ने मनीष सिसोदिया जो उप मुख्यमंत्री हैं दिल्ली के, उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली थी और फिर इसके बाद में जब मामला दर्ज हुआ तो जांच आगे बढ़ी और आज सुबह ये खबर आई कि सीबीआई ने ताबड़तोड़ छापेमारी मनोज मनीष सिसोदिया के घर में और उसके अलावा भी जो आबकारी विभाग के अफसर रहे हैं, जो अधिकारी रहे हैं, उनके ठिकानों पर और सात राज्यों में 21 अलग-अलग जगहों पर सीबीआई ने छापेमारी की है और सीबीआई का ये एक्शन अभी भी जारी है। वहीं दूसरी तरफ जो एक और जो विवाद गरमाया वो ये था कि न्यूयॉर्क टाइम्स जो अमेरिका का सबसे बड़ा अखबार माना जाता है उसमें, और दूसरा जो यूएई का बड़ा अखबार है खलीज टाइम्स, उसमें दिल्ली का जो एक कथित एजुकेशन का मॉडल है, जो कथित शिक्षा मॉडल है, जिसकी मिसाल अरविंद केजरीवाल अलग-अलग जगहों पर जाकर देते हैं, उसके बारे में एक विज्ञापन छापा गया था। तो उस विज्ञापन को अरविंद केजरीवाल आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और वो ये बताते हैं कि ये खबर छापी गई है न्यूयॉर्क टाइम्स में, और ऐसा बहुत ही कम होता है क्योंकि न्यूयॉर्क टाइम्स में जगह मिल पाना, स्पेस मिल पाना बड़ा ही मुश्किल काम है। और आज दिल्ली सरकार के शिक्षा मॉडल की तारीफ करते हुए न्यूयॉर्क टाइम्स ने ये खबर छापी है। इसके बाद में बीजेपी नेता जो है कपिल मिश्रा, उन्होंने अरविंद केजरीवाल के ऊपर इस बात को लेकर के उन पर वार किया, उन पर निशाना साधा और उन्होंने कहा कि खलीज टाइम्स और न्यूयॉर्क टाइम्स ने जो छापा है वो कोई खबर नहीं है बल्कि वो एक विज्ञापन है। तो विज्ञापन को लेकर के हम दिल्ली सरकार का जो अभी तक का हम पूरा स्टैंड रहा है वो हम बहुत अच्छे से उससे वाकिफ हैं अश्विनी। उनको पब्लिसिटी गवर्नमेंट ज़्यादा माना जाता है क्योंकि विज्ञापनों पर बेतहाशा खर्चा दिल्ली की सरकार करती है, अरविंद केजरीवाल करते हैं। तो अब क्या जो अपने खुद के देश के अखबार थे वो भी कम पड़ गए कि अब इनको न्यूयॉर्क टाइम्स और खलीज टाइम्स जैसे विदेशी अखबारों से शिक्षा मॉडल का सर्टिफिकेट लेना था?
नहीं, बिल्कुल प्रशांत, जब दोनों अखबारों में जो आर्टिकल छपा है वो एक ही व्यक्ति के नाम से, मतलब जो लेखक है वो एक है, उनके आर्टिकल के शब्द हूबहू एक हैं। भारतीय जनता पार्टी ने जो आरोप लगाया है कि जो केजरीवाल के पास फंडिंग आ रही है पूरी खालिस्तानी है, और जो एंटी मोदी लोग हैं वो इस तरीके के आर्टिकल छाप रहे हैं। जो एक करणदेव सिंह करके हैं जो जिनके नाम से आर्टिकल छपा है, जो राइटर हैं उसके, तो उसको लेकर तमाम बीजेपी के नेता हैं वो लगातार ट्वीट कर रहे हैं कि किस तरीके से पूरा माहौल है, पूरी एक कयामत लगी है, कैसे ये आर्टिकल छपा है और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया गया कि आर्टिकल के एक एक शब्द एक हैं और जो राइटर है वो एक है, दोनों जगह जो अखबार में छपा है वो छपा नहीं, दरअसल छपवाया गया है। और केजरीवाल ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी तारीफ में कसीदे पढ़े थे और अपने शिक्षा मॉडल को लेकर जो उन्होंने बात कही, तो इस समय ये एक संयोग कह सकते हैं कि आर्टिकल का छपना और सिसोदिया के करीबी समेत 21 उनके जो कई मतलब जो करीबी मंत्री और अधिकारी रहे हैं उनके समेत 21 जगह जो छापेमारी चल रही है वो एक संयोग हो सकता है। और जो आर्टिकल छपा है उसको लेकर सवालों को घेरे में खुद आ गए, क्योंकि न्यूयॉर्क न्यूयॉर्क टाइम्स में जैसे उन्होंने खुद ही कहा कि आर्टिकल के लिए स्पेस मिलना बहुत मुश्किल होता है, जैसे केजरीवाल ने पीसी में कहा, और वो स्पेस इनको इस इस कदर मिला है, कैसे मिला है, अब भारतीय जनता पार्टी उस पर सवाल उठा रही है। और इधर सिसोदिया के जो 21 ठिकाने हैं उनके करीबियों के समेत उन उनके जगह सीबीआई की जो छापेमारी चल रही है, पूरी एक्साइज पॉलिसी को लेकर जिस तरीके से आम आदमी पार्टी बैकफुट पे आई और किस तरीके से नए एलजी ने आते ही उसके खिलाफ जांच के आदेश दिए, उसके बाद उन्होंने अपनी एक्साइज पॉलिसी को वापस लिया। पूरी भारतीय जनता पार्टी ने भी पूरी रणनीति बनाकर उसको घेराबंदी की लगातार। अगर पिछले देखें तो जब से ये एक्साइज पॉलिसी लेकर आई है आम आदमी पार्टी, उसके बाद से ही भारतीय जनता पार्टी अग्रेसिव मोड में है। तमाम जगह पर उन्होंने धरना प्रदर्शन किए, जगह जगह मटका फोड़ कार्यक्रम किए, मतलब किस तरीके से विरोध किया कि आप जो नए ठेके खोल रहे हैं धार्मिक स्थलों के पास में, स्कूलों के पास में और रहवासी इलाके में जो ठेके खोल रहे हैं उसका लगातार विरोध करते आई थी। तो भारतीय जनता पार्टी को एक स्ट्रांग मतलब पॉइंट मिला कि उनको एक्साइज पॉलिसी वापस पॉलिसी वापस लेनी पड़ी। दूसरा ये है कि अब जो आर्टिकल छपा है शिक्षा मॉडल को लेकर सिसोदिया की तारीफ में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करी अरविंद केजरीवाल ने, खुद के जो शिक्षा मॉडल की तारीफ करी, उसको लेकर भी भारतीय जनता पार्टी हमलावर हुई। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता हैं, कपिल मिश्रा समेत तमाम ऐसे नेता हैं, प्रवेश साहिब सिंह वर्मा, मतलब ऐसे लोग आ, सामने आए, मीडिया के सामने आए, सोशल मीडिया के माध्यम से वो आर्टिकल, उनके पुराने आर्टिकल जो लेखक हैं उनके पुराने लेख से शेयर कर रहे हैं, किस तरीके से वो लगातार देश के विरोध में या मोदी विरोध में लिखते आए हैं। और अब वही आरोप लगा रहे हैं कि ये आर्टिकल नहीं है, ये कोई लेख छपा नहीं, छपवाया गया है।
जी बिल्कुल, क्योंकि विज्ञापन ही एक ऐसी सामग्री होती है, एक ऐसा मटेरियल होता है जिसमें कि जो कंटेंट होता है वो हूबहू बिल्कुल सेम होता है। जो एक अखबार में छपेगा वही दो, तीन, चार और पांच अखबारों में छपता है। जो खबर होती है वो बिल्कुल अलग होती है। खबर एक जैसी हो सकती है लेकिन उसको लिखने का तरीका, उसमें इस्तेमाल की गई तस्वीरें और उसको लिखने की जो भाषा होती है वो अलग होती है। वो किसी भी अखबार की एक जैसी नहीं हो सकती। हाँ, खबर का जो बेसिक कंटेंट है वो ज़रूर एक हो सकता है। तो यही एक सबसे बड़ी बुनियादी जो अंतर है वो यही होता है खबर में और विज्ञापन में। और यही सवाल बीजेपी की तरफ से उठाया गया कि जो जैसा कि अश्विनी ने भी बताया कि जो विज्ञापन छपा था उसमें करणदीप सिंह नाम के जो एक पत्रकार हैं, उन्होंने न्यूयॉर्क टाइम्स के ही वो जर्नलिस्ट हैं और उन्होंने ही ये पूरा का पूरा आर्टिकल लिखा था और वही आर्टिकल जो न्यूयॉर्क टाइम्स में ने छापा है वही सेम टू सेम आर्टिकल बिल्कुल word to word Khaleej Times ने भी उसको छापा था। इसके अलावा बीजेपी के सांसद जो प्रवेश साहिब सिंह वर्मा हैं, उन्होंने ये कहा कि न्यूयॉर्क टाइम्स और खलीज टाइम्स में हूबहू एक जैसी ही खबर छपी है। दोनों ही अखबारों में जो तस्वीरें लगाई गई हैं वो भी छह तस्वीरें हैं और वो भी एक जैसी ही तस्वीरें हैं। इन तस्वीरों में जो स्कूल दिखाई दे रहा है उसको लेकर भी सवाल खड़ा किया गया बीजेपी की तरफ से, और वो जो स्कूल है वो मदर मैरी स्कूल नाम से एक स्कूल है जो दिल्ली का कोई सरकारी स्कूल नहीं है बल्कि एक प्राइवेट स्कूल है। तो ये मुद्दा भी बीजेपी ने उठाया, कपिल मिश्रा ने भी इस ओर इशारा किया। जो तस्वीरें थीं उस स्कूल की, जो वास्तविक तस्वीरें थीं, जो बच्चों की तस्वीरें थीं, छात्रों की यूनिफॉर्म पहने हुए, वो तस्वीरें भी उन्होंने डाली और जो तस्वीरें न्यूयॉर्क टाइम्स ने मनीष सिसोदिया की उस स्कूल के अंदर छापी हैं वो तस्वीरें भी ट्वीट की थी कपिल मिश्रा ने। तो ये जो जो पूरा बवाल है अश्विनी, इसको हम क्या, इसमें आप क्या कनेक्शन देखते हैं? पहले सुबह सीबीआई की रेड होती है, छापेमारी होती है मनीष सिसोदिया के घर पे, उसके अलावा दूसरे ठिकानों पर भी, और फिर एक्साइज पॉलिसी का जो ये करप्शन का पूरा चार्ज उनके ऊपर लगे हैं, आरोप लगे हैं, तो क्या ये बाहर ना आ जाएं? क्या ये उछल करके जो एक, अब क्योंकि आने वाले आने वाले दिनों में गुजरात में चुनाव होंगे, हिमाचल प्रदेश में भी चुनाव होने हैं, तो आम आदमी पार्टी अपने कैडर का विस्तार करने में लगी है, अरविंद केजरीवाल वहां पर भी अपनी पार्टी की सरकार बनाना चाहते हैं, तो क्या उस छवि पर जो कट्टर ईमानदार वाली छवि है और जो भारत को नंबर वन बनाने वाली बात वो करते हैं, उस छवि पर चोट ना लग जाए, इस बात का डर उन्हें सता रहा है?
नहीं, बिल्कुल प्रशांत, जैसे आने वाले राज्यों में जो चुनाव है उसको लेकर आम आदमी पार्टी की स्ट्रांग रणनीति है। और आपको पता होगा सत्येंद्र जैन पहले हिमाचल के प्रभारी थे और उसके बाद जब उनको जेल हो गई तो उसके बाद मनीष सिसोदिया को हिमाचल का प्रभारी बनाया गया है। और केजरीवाल जिस दिन गुजरात के दौरे पे थे उस दिन मनीष सिसोदिया और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान वो हिमाचल के दौरे पे थे। आम आदमी पार्टी ज़मीनी स्तर पे लड़ाई के लिए तैयारी कर रही है, लेकिन जो एक छवि वो बना रहे हैं कि कट्टर ईमानदार और शिक्षा मॉडल, दिल्ली का जो एजुकेशन मॉडल है, जो जिसको वो हर विदेशी अतिथि कोई आता है तो उसको जाकर दिखाते हैं, जो जिसको बेचकर वो देखिए आज आदमी की, आम आदमी की सबसे बड़ी ज़रूरत है कि उसके बच्चों का भविष्य बेहतर हो। तो सबसे पहला पॉइंट उन्होंने पकड़ा है शिक्षा। अगर बच्चों का एजुकेशन बढ़िया होगी तो वो आगे भविष्य में सब कुछ बढ़िया कर सकते हैं, अच्छा अच्छा पढ़ सक पढ़ लेंगे तो अच्छा कमा भी लेंगे। तो वही आम आदमी पार्टी ने एक अपना पूरा पूरी एक पोर्टफोलियो तैयार किया कि इस तरीके से हमें हर राज्य में जाना है, अपना एजुकेशन मॉडल जो दिल्ली का है उसको बेचना है। और भारतीय जनता पार्टी जो लगातार है वो दिल्ली के एजुकेशन मॉडल पर सवाल उठाती रहती है।
और वो आए दिन खुलासे भी कर रही है किस तरीके से। आपने देखा होगा तमाम सांसद दिल्ली के अलग अलग स्कूलों में जाते हैं और दिखाते हैं कि किस तरीके का शिक्षा मॉडल है और ज़मीनी हकीकत क्या है वो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तमाम जो बीजेपी के सांसद हैं वो आजकल रिपोर्टर बन गए हैं और खुद रिपोर्ट दे रहे हैं किस तरीके से वहाँ पर काम हो रहा है और स्कूल की हकीकत क्या है, कौन सा मॉडल आम आदमी पार्टी बेच रही है और ज़मीन पर क्या है। और जब बात करें अरविंद केजरीवाल ने आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के तमाम जो सांसद हैं, विधायक हैं, वो लगातार हमले कर रहे हैं। और केजरीवाल ने जो कहा कि हम लोग जो काम कर रहे हैं पचहत्तर साल में जो नहीं हुआ वो हम लोग करना चाह रहे हैं, इसलिए हमें रोका जा रहा है। इससे पहले भी लगातार कई बार आरोप लगे हैं, जांचें हुई हैं, पहले भी रेड हुई हैं, लेकिन कुछ निकला नहीं, निष्कर्ष नहीं निकला। तो लेकिन दूसरी तरफ जो है लोग भी सवाल उठा रहे हैं कि सत्येंद्र जैन लिप्त पाए गए, उनकी याददाश्त चली गई, जैसे कि और बीजेपी के जो नेता हैं कपिल मिश्रा, उन्होंने ट्वीट भी किया कि मैं उनको बादाम भेज रहा हूँ, मनीष सिसोदिया की याददाश्त न चली जाए गिरफ्तारी के बाद। भारतीय जनता पार्टी लगातार हमलावर है और आम आदमी पार्टी खुद को डिपेंड कर रही है कि क्यों, क्योंकि उनको अपने कदम पीछे खींचने पड़े। जो शराब को लेकर वो नीति लाए थे, उसके बाद जो एलजी ऑफिस की तरफ से सीबीआई जांच के आदेश दिए गए, आज जो 21 ठिकानों पर छापेमारी हो रही है, तो ये एक बड़े लेवल की तैयारी सीबीआई की है और उसके पास भी पर्याप्त मात्रा में सबूत हैं कहीं ना कहीं, क्योंकि इससे पहले भी लगातार जो आरोप लगाए गए हैं और मनीष सिसोदिया खुद आकर, अरविंद केजरीवाल खुद आकर किस तरीके से बयानबाजी कर रहे थे कि आ, कैसे आ, आपने देखा होगा थोड़े टाइम पहले आम आदमी पार्टी की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके या दिल्ली सरकार की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सारे आरोप एलजी की तरफ मोड़ दिए गए थे कि, कि एलजी ने लास्ट में चेंज किया है, उन्होंने अप्रूवल दिया है दो बार पढ़ने के बाद, आ, उसके बाद हमने शराब पॉलिसी लेकर आए हैं। लेकिन किस तरीके की भारतीय जनता पार्टी भी आ, उसके लगातार खुलासे कर रही है कि नई दुकानें किस तरीके से खोली गई हैं, जो ठेके हैं वो किसके नाम पर दिए गए हैं। लगातार ऐसे लोगों के नाम सामने आए हैं जो इस तरीके की मतलब पूरे केसों में लिप्त रहे हैं कि उनके ऊपर कई बार घोटाले के आरोप हैं। कई ऐसे लोग हैं जिनको लाइसेंस तक नहीं मिल सकता था, जिनके ऊपर बैन लगा रखा है, उनके नाम पर एक लाइसेंस जारी करके वहाँ से करोड़ों रुपए की शराब सप्लाई होती है। तो वो लगातार ये आरोप और प्रत्यारोप का गेम जो चल रहा है आम आदमी पार्टी और केजरीवाल एक देश को नंबर वन बनाने की जो बात कर रहे हैं और अपना जो शिक्षा मॉडल या दिल्ली का मॉडल जो बेचने की बात कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी उसको लगातार काउंटर कर रही है और कहीं ना कहीं अपने तथ्य लेकर आती है, बिल्कुल रिसर्च करके अलग अलग जगह से। जैसे ही केजरीवाल ने पीसी करी, उसके बाद से तमाम बीजेपी के नेता मैदान में आए, सोशल मीडिया के माध्यम से वो फोटो बाकायदा दिखा रहे थे कि कौन से स्कूलों के छात्र हैं, जो जो न्यूयॉर्क टाइम्स में जो फोटो छपी है वो छात्र दिल्ली स्कूल के नहीं है, उनकी ड्रेस के आधार पर वो लगातार तथ्यात्मक बात करके उन पर आरोप लगा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के आरोप देने का जवाब देने के लिए भी आम आदमी पार्टी की सोशल मीडिया टीम तैयार है, आम आदमी पार्टी की जो नेता हैं वो तैयार हैं, वो लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि न्यूयॉर्क टाइम्स में अगर कुछ खबर छपी भी है देश के दिल्ली के एजुकेशन मॉडल को लेकर कोई खबर छपी है तो दूसरे जिस अखबार में वो खबर छपी है, दोनों जगह आर्टिकल की लाइन लाइन सेम कैसे हो सकती हैं, फोटो सेम कैसे हो सकते हैं?
जी।
को कोई एक संस्था तो है नहीं कि एक ही जगह का अगर Hindi और English दोनों में है तो वो चलिए ठीक है, उन्होंने फीचर फोटो सेम, सेम रख लिए या पॉइंट ऑफ व्यू अपना सेम रख लिया, हेडलाइन सेम रख ली, लेकिन दूसरी जगह में भी वो एक एक अक्षर बाकायदा भारतीय जनता पार्टी जैसे बता रही है कि, और जैसे कि तस्वीरें सामने आई हैं कि बाकायदा सेम टू सेम आर्टिकल है, तो वो एक बड़ा सवाल है, दोनों जगह सेम आर्टिकल कैसे छप सकता है। और जैसे केजरीवाल खुद की बड़ाई बड़ाई कर रहे हैं तो वो बड़ाई करने में कहीं ना कहीं उनके पूरे जो विज्ञापन मॉडल है, जो उनका विज्ञापन जिस तरीके से चलता है, कहीं ना कहीं वो नहीं इसमें लिप्त तो नहीं है क्या खबर छपी नहीं छपाई गई है, इस पे सवाल तो उठना लाजमी है।
तो दूसरी एक बहुत बड़ी बात यह है कि जो मैं आपको बता रहा था इससे पहले कि जिस स्कूल की तस्वीरें उस विज्ञापन में छापी गई वो स्कूल वास्तव में दिल्ली का कोई सरकारी स्कूल नहीं है। एक बार मैं आपको उस स्कूल की तस्वीरें भी, उस विज्ञापन की तस्वीरें दिखाना चाहूँगा थोड़ा सा। ये जो तस्वीर है ये उनके उसी विज्ञापन की तस्वीर है। इसमें हम देख सकते हैं कि जो पर्पल कलर की यूनिफॉर्म है वो सभी छात्रों ने पहन रखी है इस तस्वीर में, और सेम टू सेम वही जो तस्वीर है वो मदर्स मैरी स्कूल का जो बोर्ड लगा हुआ है उस स्कूल में खड़े हुए हैं, वो भी वही छात्र हैं। और जो विज्ञापन में जो छपी है तस्वीर जिसका हवाला आज अरविंद केजरीवाल दे रहे थे, वो विज्ञापन की तस्वीर भी उसी स्कूल की तस्वीर से मैच करती है। इसका मतलब कि जो आरोप लगाए जा रहे हैं उनमें कहीं ना कहीं सत्यता है। और दूसरी बात ये कि जिस करणदीप सिंह ने ये आर्टिकल लिखा है जो दोनों ही अखबारों में छापा गया, अश्विनी, ये इस करणदीप सिंह के बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूंगा। ये करणदीप सिंह कथित तौर पे तो पत्रकार हैं न्यूयॉर्क टाइम्स के, लेकिन एक जिसको हम कहें कि भारत विरोधी मानसिकता से ग्रसित ये करणदीप सिंह हैं। इनके जो कुछ पुराने ट्वीट्स हैं अगर आप उनको उठा के देखेंगे तो उसमें ये कह रहे हैं कि deeply humbled to win a human rights press award for our Uh, for our New York Times video investigation that about how Prime Minister Narendra Modi and his party is trying to change India into a more overtly Hindu state. तो अश्विनी, क्या एक ऐसे कथित पत्रकार से आर्टिकल लिखवा करके जो भारत को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे बदनाम कर रहा है, ये कह करके कि नरेंद्र मोदी भारत को हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं, और उसका पूरा इन्वेस्टिगेशन उसने बाकायदा किया है, उसमें उसने कितना फेक नैरेटिव गढ़ा होगा ये भी अपने आप में खोज का विषय है। तो उस इस तरीके की इन्वेस्टिगेशन जो कर रहा है, जो भारत को बदनाम कर रहा है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, ऐसे एक व्यक्ति से अपना आर्टिकल लिखवा करके इंडिया को नंबर वन बनाएंगे अरविंद केजरीवाल?
नहीं, बिल्कुल प्रशांत, इस तरीके के जो पत्रकार हैं और न्यूयॉर्क टाइम्स की बात करें, वो तमाम जो विदेशी अखबार हैं वो बाकायदा एक मोटिव लेकर बैठे रहते हैं किस तरीके से हमको भारत के एंटी खबरें छापने को मिलें, या भारत की जो सरकार है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जो चल रही है एनडीए की सरकार, उसके खिलाफ हमको कोई खबर मिले उसको प्रमुखता से छापें। तो ऐसे जो पत्रकार हैं इनके लगातार अगर आप आर्टिकल देखें तो वो एक ही नैरेटिव के साथ हैं कि किस तरीके से जो है देश की सरकार को या देश को बदनाम किया जाए। तो लगातार ऐसे व्यक्ति के आर्टिकल आप कोई आपकी समर्थन में आर्टिकल लिख रहा है, उसके बाद आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और खुद कह रहे हैं कि न्यूयॉर्क टाइम्स में खबर आना आसान बात नहीं है। आप एक तरफ तो बात कर रहे हैं कि विश्व का नंबर वन देश बनने लगा है भारत, हम बनाएंगे विश्व का नंबर वन देश, दूसरी तरफ आप अमेरिका के एक अखबार की तारीफ में कसीदे पढ़ रहे हैं। आपको भारतीय मीडिया जो के जो अखबार हैं उनके लेख पर आपको भरोसा नहीं है, आपको अंतर्राष्ट्रीय ख्याति चाहिए। आपने देखिए ये दाव कहीं ना कहीं केजरीवाल को उल्टा पड़ता नजर आ रहा है प्रशांत। जिस तरीके से उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर खुद की वाहवाही की, खुद की पार्टी की, खुद के शिक्षा मॉडल की, अब वो कहीं ना कहीं उन पर भारी पड़ता नजर आ रहा है।
जी बिल्कुल, भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है और लगातार बीजेपी भी उनके ऊपर हमलावर है, कोई मौका नहीं छोड़ना चाहती। इससे पहले जैसा कि हम कल तक भी देख रहे थे, रोहिंग्याओं को लेकर के जिस तरीके से बवाल मचा था दिल्ली की सियासत में, तो उसमें भी अरविंद केजरीवाल की सरकार के ऊपर लगातार सवाल खड़े किए गए और चिट्ठी को लेकर के खासतौर से सवाल खड़े किए जा रहे थे जो दिल्ली सरकार की तरफ से गृह मंत्रालय को लिखी गई थी। तो अब लगातार उसी उसी सिलसिले में हम कहें कि उसी कड़ी में अब ये जो विज्ञापन वाला जो विवाद है, इसकी क्या हम कह सकते हैं कि इसकी क्या एक तरीके से परिणति होती है, वो भी देखने वाली बात होगी। फिलहाल अभी हमारे साथ इस NewsroomPost लाइव में इतना ही। हम फिर जुड़ेंगे आपसे किसी और बड़ी खबर के साथ, उसकी चर्चा और उसके विश्लेषण के साथ, लेकिन तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।